Hello friend, welcome to BPSC platform. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, ये हिस्ट्री का सेकंड पार्ट है और अभी हमारा एंशिएंट हिस्ट्री चल रहा है। तो इस पार्ट वन में हमने बात किया था स्टोन एज, पाषाण काल के बारे में, पूरा टोटली जितना भी टॉपिक था मैंने उसमें क्लियर किया था और बहुत अच्छे तरीके से हम इसमें उसी तरीके से पढ़ेंगे। और इसमें हम बात करने वाले हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन। हम इस पूरे वीडियो में पूरे इंडस वैली सिविलाइजेशन को ख़त्म करेंगे एक बहुत ही मैंने बताया कॉन्साइज तरीके से, और चीज़ों को आप समझ पाइएगा कि किस तरह से इसे सवाल आते हैं, उससे ज़्यादा हम लोग नहीं पढ़ेंगे। ओके, तो पहले सिंधु घाटी सभ्यता, पहला बात ये किस टाइप की सभ्यता थी, तो नगरीय सभ्यता थी। ठीक है, क्यों कैसे नगरीय सभ्यता, क्योंकि इसकी जब खुदाई हुई तो इस तरह की चीज़ें मिली, इस तरह के लक्षण पाए गए जो कि नगर में होते हैं आजकल के नगर में, और पहले की जो नगर में, इसलिए नगरीय सभ्यता बोला गया। ओके, अब इसके सबसे पहला बात डेट पूछता है कि सी चौदह के अकॉर्डिंग सिंधु घाटी सभ्यता का डेट क्या है, क्योंकि डेट हर जगह पूछता है सिंधु घाटी सभ्यता का, और ये बहुत ही लोगों को मिस्टेक होता है, तो इस चीज़ों को हम ध्यान से समझें। ओके, तो सी चौदह के अकॉर्डिंग जो डेट है तेईस सौ पचास बीसी से लेके सत्रह सौ पचास बीसी, बीसी और एडी तो आपको पता ही होगा। ओके, बीसी मतलब बिफोर क्राइस्ट, मतलब जीरो, अभी से हम जीरो पे जाएंगे उसके फिर दो तेईस सौ पचास साल बैक जाएंगे, तो इस डेट को बोलेंगे बीसी। ठीक है, तो तेईस सौ पचास साल बीसी, जब ईसा यीशु यीशु मसीह का मतलब जीसस क्राइस्ट का जन्म है उसके पहले का डेट को बोलते हैं बिफोर क्राइस्ट, उसके उनके डेथ के बाद वाला को बोलते हैं एनो डोमिनी या एंटो डोमिनी, या करने का मतलब आफ्टर डेथ। ठीक है, तेईस सौ पचास। ठीक है, क्लियर। तेईस सौ पचास से लेके सत्रह सौ पचास लगभग सिक्स हंड्रेड ईयर तक ये सभ्यता एग्जिस्टेंस में रही। ओके, इसके अन्य नाम हड़प्पा सभ्यता, क्यों? क्योंकि सबसे पहले हड़प्पा स्थल का खोज हुआ रावी नदी के किनारे पाकिस्तान में, इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया भाई, पंजाब प्रांत में, और इसलिए इसका नाम पड़ गया हड़प्पा सभ्यता, क्योंकि स्टार्टिंग होता है हड़प्पा सभ्यता। सिंधु नदी, सिंधु घाटी सभ्यता क्यों नाम पड़ा हो सकता है, इसको नाम से क्यों जानते हैं? क्योंकि जो स्टार्टिंग में जितने सारे स्थल मिल रहे थे सब सिंधु नदी के किनारे, सब सिंधु घाटी के किनारे, तो सिंधु घाटी सभ्यता। अब क्या बोलते हैं इसको, सरस्वती घाघर सभ्यता बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि सबसे ज्यादा अभी तक जितने स्थल खोजे गए हैं सबसे ज्यादा स्थल सरस्वती नदी के किनारे या घग्गर नदी के किनारे में ढूंढे गए हैं, मतलब खोजे गए हैं, तो इसलिए सरस्वती नदी की सभ्यता भी इसको बोलते हैं। कांस्य युगीन, क्योंकि इस समय कांसा का कांसा का इस्तेमाल इतना जबरदस्त रूप से हुआ, इसे इस तरह इसको कांस्य युगीन सभ्यता भी बोला गया। ओके, क्लियर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा। ये नगरीय सभ्यता थी, कांस्य युगीन सभ्यता थी। ओके, अब खोज की थोड़ा सा बात करेंगे तो 1826 में बात करेंगे चार्ल्स मेसन, सबसे पहले बार जो हड़प्पा का टीला को देखा था कौन, 1826 में चार्ल्स मेसन ने देखा था। लेकिन इस इन्होंने देख के क्या उसको अनदेखा किया, उतना ध्यान मतलब नहीं दिया, क्योंकि उस समय भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना भी नहीं हुई थी कि इस, इस चीज़ों पे करेंगे, ठीक है। अब तिरपन से छप्पन के बीच में जब कनिंघम के शासनकाल में, कनिंघम सॉरी कनिंघम के देखरेख में जब रेलवे लाइन की खुदाई चल रही थी तब ईंटें मिली थी, तो उस ईंटों का इस्तेमाल भी कर लिया गया, ठीक है। उस समय भी चीज़ों को ये मैं बता सकता हूँ कि उस समय भी चीज़ों को उतना ध्यान से नहीं लिया गया, लाइटली लिया गया कि चलो होगा कुछ होगा पहले से कुछ। इस तरह से अठारह सौ तिरपन से बीस छप्पन से बीच में देखा गया, लेकिन फिर भी खुदाई नहीं हुई थी। लेकिन हाँ, जॉन मार्शल, हम बात करेंगे 1901 में लॉर्ड कर्जन की बात करेंगे, उस समय लॉर्ड कर्जन वायसराय थे, तो 1902 में हमारा भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना होती है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना होती है। तब 1921 में दयाराम साहनी जॉन मार्शल के देखरेख में, जॉन मार्शल की अध्यक्षता में अगर बात करेंगे तो हड़प्पा सभ्यता खोज होता है। और 1921 में सबसे पहला स्थल खोजा खोजा था जो कौन सा स्थल है, तो हड़प्पा, जो कि पंजाब में पड़ता है। पंजाब में कहाँ, तो पाकिस्तान के पंजाब में। कौन सी नदी के किनारे भैया, तो रावी नदी के किनारे। ओके क्लियर, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं, मैंने इंट्रोडक्शन हो गया। ओके आगे चलते हैं। अब हम इसकी विस्तार की बात करेंगे। डेट हमने देख लिया, थोड़ा सा अगर विस्तार की बात करेंगे तो इसका जो विस्तार हम बात करेंगे पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण, तो हम पहले देखते हैं कि सबसे ज़्यादा इसकी जो चौड़ाई है पूरब से पश्चिम है। तो पूरब से पश्चिम जो चौड़ाई अगर हम बात करेंगे ईस्ट टू वेस्ट, वो है 1600 किलोमीटर। कितना भैया, 1600 किलोमीटर। 1600 किलोमीटर है पूरब से पश्चिम की चौड़ाई, पूरब से पश्चिम की चौड़ाई 1600 किलोमीटर। क्योंकि देख सकते हैं आप यहाँ पे सबसे उत्तर में अगर हम, सॉरी सबसे पूरब में अगर बात करें आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश से लेके हम बात करें सुत कांगाडोर जो कि बलूचिस्तान प्रांत में वहां तक फैला हुआ है, पाकिस्तान तक के, ये 1600 किलोमीटर। हम नॉर्थ से साउथ बात करेंगे तो ऊपर जम्मू कश्मीर से लेके नीचे महाराष्ट्र तक फैला हुआ था, ये 1400 किलोमीटर, इतने एरिया में ये पूरा फैला हुआ था। ओके, ये बहुत सारे स्थलों का भी खोज हो चुका है, लगभग 1500 स्थलों का खोज हो चुका है। तो उसमें अगर हम बात करेंगे अफगानिस्तान में, क्योंकि महत्वपूर्ण चीजें मैं बताऊंगा, तो अफगानिस्तान में केवल दो स्थल है, मुंडीगाक और सुतुगई। अभी तक के अफगानिस्तान में मात्र दो स्थल है, मुंडीगाक और सुतुगई, मुंडीगाक और सुतुगई। अब थोड़ा विस्तार में हम देख लेते हैं कि नॉर्थ में क्या है, साउथ में क्या है, चीजों को थोड़ा सा ध्यान से समझें, north south east and west. देखिए तो सबसे उत्तरी स्थल पूछता है तो मांडा है, क्या है, मांडा है, जो कि जम्मू कश्मीर में है और चिनाव में, खत्म। अभी या, याद कैसे रहेगा, सबसे ऊपर में कौन है भाई, चिनाव। सिंधु घाटी सभ्यता इसलिए क्योंकि सिंधु नदी पर के पास है, तो सिंधु नदी कहाँ पे बहती है तो समझ सकते हैं जम्मू कश्मीर की तरफ बहती है। तो सबसे ऊंची ऊपर में स्थल कौन है, मांडा है, जो कि जम्मू कश्मीर में है और चिनाव नदी के किनारे, चिनाव नदी के किनारे। तो इन स्थलों को नदी के साथ याद करिए, ये सवाल बहुत बार आता है, ठीक है। ये सवाल महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण चीजों को बता रहा हूँ।
अब बात करेंगे दक्षिण में, दक्षिण में दायमाबाद है जो कि महाराष्ट्र में, नीचे को नीचे मैंने क्या बताया, महाराष्ट्र में क्या है? दायमाबाद। कौन नदी? तो प्रवरा। कौन नदी? प्रवरा, जो कि गोदावरी की सहायक नदी है, प्रवरा नदी, दायमाबाद। हम ईस्ट की बात करेंगे तो आलमगीरपुर यूपी में, आलमगीरपुर यूपी में है और हिंडन नदी के किनारे। कौन सा नदी? हिंडन नदी के किनारे आलमगीरपुर। हम सबसे पश्चिमी स्थल की बात करेंगे तो सुतकांगाडोर है जो कि पाकिस्तान में है, बलूचिस्तान प्रांत में है, और कौन नदी? दासक नदी। तो इस सारे नदियों को याद रखिए और सारे स्थलों को याद रखिए क्योंकि ये महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये क्या है भैया? महत्वपूर्ण है। चीजें क्लियर यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा। आगे चलते हैं। अब देखिए, अब हम बात करेंगे तो सिंधु घाटी सभ्यता की जितने भी स्थल हैं, जितने भी स्थल है, कौन कौन से राज्यों में कौन कौन से स्थल हैं, पहले इनको हम मैप के अकॉर्डिंग देख लेते हैं क्योंकि महत्वपूर्ण है, पूछ देता है कि यह स्थल कहाँ प्रेजेंट है। तो ये चीज़ों को एक बार ध्यान में रखेंगे, जो महत्वपूर्ण स्थल उन चीज़ों को जो कि जिससे कि सवाल आ चुके हैं और आने की संभावना भी है। ओके, तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं गुजरात से। सबसे ज़्यादा स्थल भी गुजरात में है, ध्यान रखिए। सबसे ज़्यादा स्थल कहाँ भैया? गुजरात में है। ओके, देखिए गुजरात में सबसे ज़्यादा स्थल है। पहला बात करेंगे तो देखिए देसलपुर, देखिए सवाल आया था कि देसलपुर सिंधु घाटी सभ्यता कहाँ स्थित है, तो ये गुजरात में। बहुत अच्छा आपने पहली बार नाम सुना होगा बहुत सारे लोगों ने। तो देसलपुर कहाँ? गुजरात में। लोथल कहाँ? गुजरात में। रंगपुर कहाँ? गुजरात में। सुरकोटदा कहाँ? गुजरात में। धौलावीरा कहाँ? गुजरात में। रोजदी कहाँ? गुजरात में। इतनी जगह गुजरात में। सबको एक बार ध्यान में रख लीजिए, सारों को मैप में एक बार वीडियो को पॉज करिए और ध्यान से देख लीजिए और एक मैप पे अपना राइट डाउन कर लीजिए, चाहे तो फिर पीडीएफ मिल जाएगा तो वहां से भी आप लोग कर सकते हैं। देसलपुर, लोथल, रंगपुर, सुरकोटदा, धौलावीरा, रोजदी, इतने गुजरात में। ओके, राजस्थान में महत्वपूर्ण स्थल कालीबंगा। ऐसे तो बहुत सारे स्थल है लेकिन महत्वपूर्ण बात करेंगे तो कौन है भैया? कालीबंगा, जहां से जूते हुए खेत का प्रमाण मिलता है। ये सवाल भी आ चुका है। लोथल के बारे में सवाल हुआ है, बंदरगाही नगर के बारे में सवाल आ चुका है। ठीक है, अब देखिए ये हमारा हो गया कहाँ? राजस्थान। कहाँ हो गया? राजस्थान में। ठीक है, ओके। अब देखेंगे थोड़ा सा पंजाब में। पंजाब में दो स्थल महत्वपूर्ण है, रोपड़ और संघोल। रोपड़ और संघोल, रोपड़ और संघोल, रोपड़ और संघोल। ओके, हरियाणा में बात करेंगे राखी गढ़ी जो सबसे बड़ा स्थल है पूरे भारत में। पूरे भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का बड़ा स्थल कौन है? राखी गढ़ी। सिसवल, बनावली और कुनाल। सिसवल, बनावली और कुनाल, ये सब हरियाणा के ध्यान रखिए सारे घग्गर नदी के किनारे, क्योंकि घग्गर नदी यहाँ से गुजरती है, जो सरस्वती घग्गर नदी जो है वो यहाँ से गुजरती है, क्योंकि सरस्वती का नाम कहीं कहीं घग्गर देखने को मिला। ठीक है, तो ये हो गया राखी गढ़ी, सिसवल, बनावली और कुनाल। ओके, अब थोड़ा सा पाकिस्तान में चलते हैं। यहाँ तो पता आपको मांडा है, तो छोटे छोटे महत्वपूर्ण मैंने उनको पहले बता दिया इसलिए यहाँ पे नहीं बताया। ओके, अब देखें थोड़ा, देखिए यूपी में दो है, बड़ा गांव हुलास, और भी यूपी में लेकिन महत्वपूर्ण है बड़ा गांव और हुलास, बड़ा गांव और हुलास।
देखिए ये जो आप देख रहे हैं ना, ये पाकिस्तान है और पाकिस्तान का ये कौन सा प्रांत है? सिंध प्रांत। कौन प्रांत है? सिंध प्रांत। तो सिंध प्रांत में जो स्थल है कौन है? मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो, चन्हुदड़ो, मोहनजोदड़ो, चन्हुदड़ो, कोट दीजी, कोट दी, ये रोजदी, ये कौन है? रोजदी, ये कौन है? रोजदी। तो गुजरात में रह और जय है इसलिए रोजदी, यहाँ ध्यान रखिए, कंफ्यूजन नहीं होना। यहाँ पे लेकिन है कोट जी, कोट दीजी, कोट दीजी, अली मुराद आमरी, अली मुराद आमरी, कोट दीजी, चन्हुदड़ो, मोहनजोदड़ो, ये सारे हैं, ये सारे हैं सिंध में। कहाँ है? सिंध में, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में। हम बात करेंगे पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में तो आपको सबसे महत्वपूर्ण स्थल कौन है भैया? हड़प्पा। और एक और कौन है? जलीलपुर। कौन है? हड़प्पा और जलीलपुर। ये देखेंगे तो बालाकोट और डाबरकोट जो कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में, बालाकोट और डाबरकोट। तो इससे इससे ज्यादा महत्वपूर्ण आगे नहीं सवाल आते हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण स्थलों को मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया। ओके, जितने भी थे सुरकोटदा, ये सब सारे मैंने चीजों को क्लियर कर दिया। आगे चलते हैं अब नेक्स्ट स्लाइड की ओर। अब देखिए जो स्थल, जो सिंधु घाटी सभ्यता के जितने स्थल हैं उनको बांटा गया, एक नगर की संज्ञा दी गई कि इनको नगर बोलेंगे, ठीक है, नगर की संज्ञा दी गई। कुछ स्थलों, कुछ महत्वपूर्ण स्थलों को पढ़ेंगे जो कि जिससे कि हमारे एग्जाम में प्रश्न आ सकते हैं। तो पहले नगर पढ़ेंगे, कौन कौन से शहर मतलब कि वो नगर, नगर की संख्या दी गई, बड़े नगरों की संख्या। तो हड़प्पा एक, मोहनजोदड़ो दो, लोथल तीन, कालीबंगा चार, पाँच छः सात। तो सात स्थल को नगर की संज्ञा दी गई, तो सातों स्थल को डिटेल से पढ़ेंगे। पहला हड़प्पा, पहला हड़प्पा, ये ध्यान रखिए, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, कालीबंगा, चन्हुदड़ो, बनावली, धौलावीरा, ठीक है, ओके। तो जो हड़प्पा है ना, ये हड़प्पा जो है ये रावी नदी किनारे कंफर्म पंजाब में है। खोज उन्नीस सौ इक्कीस में दयाराम साहनी सबसे पहला स्थल खोजा गया, क्लियर। अब देखिए जो इसकी जो बनावट है, जो संरचना है, इस तरह से है, दो पार्ट में, एक थोड़ा नीचा लेवल पे बना है और एक थोड़ा सा ऊंचा पे बना है। मतलब पूरे जो भी निचला जो शहर है, जो निचला इसको नगर की संज्ञा दी गई है, जिसको नगर बोला गया है, और ऊपर थोड़ा सा ऊंचाई पे जो बना उसको दुर्ग बोला, क्या बोला गया? दुर्ग बोला गया। तो ऐसा देखा गया जो पश्चिमी इलाका उसको दुर्ग बोला गया और पूर्वी इलाका उसको नगर बोला गया। पूरे सिंधु घाटी सभ्यता का अधिकतर स्थल में इस तरह से चीज थी। तो कहीं कहीं देखा गया कि जो दुर्ग था ना वो पूरा चारों तरफ से बाउंड्री था, बाउंड्री था, एक ईंटे की बाउंड्री बनी थी। तो इस तरह से बोल सकते हैं इसको रक्षा प्राचीर। तो रक्षा प्राचीर, तो हड़प्पा की बात करेंगे, मोहनजोदड़ो की बात करेंगे, तो इसका केवल दुर्ग है ना जो जो रक्षा प्राचीर से घिरा हुआ था। किस तरह, किस तरह से? तो रक्षा प्राचीर से घिरा हुआ था दुर्ग, कहाँ का? हड़प्पा और मोहनजोदड़ो का, ठीक है। मैंने बताया कि दुर्ग ऊंचाई पे था और नगर नीचे पे था, ये चीज ध्यान में रखना। और दुर्ग पश्चिम में था और नगर पूर्वी में था। दुर्ग में बोला था कि दुर्ग में पुरोहित लोग, बड़े बड़े लोग जो शासन कर रहे थे सिंधु घाटी सभ्यता में, तो वो रहते थे, ठीक है।
और हड़प्पा से महत्वपूर्ण क्या है भाई कि यहाँ से क्या मिला? तांबे की इक्का गाड़ी। क्या मिला है? तांबे की इक्का गाड़ी, ध्यान रखिएगा। और सबसे ज्यादा अभिलेखीय मुहरे, क्योंकि सबसे ज्यादा मुहरे की बात करेंगे, जो मुहर आग बात करेंगे, जो उसमें जो मुहर चल रहा था, तो देखिए सबसे ज्यादा मुहर मिला है मोहनजोदड़ो से। लेकिन अभिलेखीय मुहरे, ऐसे ऐसी मुहरे मिली है, ऐसी मुहरे मिले, ऐसे कॉइन्स मिले हैं, मतलब उस समय जो भी चल रहा था मुहरे, इसमें कुछ ना कुछ आकृति बना हुआ था, कुछ कुछ ना लिखा हुआ था। तो इस तरह सबसे ज्यादा अभिलेखीय मुहरे कहाँ से मिला भैया? हड़प्पा से। कहाँ से मिला? हड़प्पा से। अब यहाँ से एक बहुत महत्वपूर्ण चीज है, स्त्री के गर्भ से पौधा, एक ऐसा मूर्ति मिला है जिसमें दिखाया गया है कि स्त्री, एक, एक स्त्री, एक नारी का फिगर है और उसके गर्भ से एक पौधा को खिलता हुआ दिखाया गया, तो इस मतलब उर्वरता की देवी के रूप में, तो ये मिला है हड़प्पा से। कहाँ से मिला है? हड़प्पा से। तो हड़प्पा से दो तीन चीजें याद रखने, तांबा की इक्का गाड़ी, अभिलेखीय मुहरे, स्त्री के गर्भ से क्या हमारा हमारा पौधा, ठीक है। ये चीजों को ध्यान में आप लोग रखिएगा, ठीक है। और भी बहुत सारी चीजें मिली, लेकिन जो महत्वपूर्ण है मैं उन चीजों को इसमें बता दिया। ओके, अब हमारा मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो सिंध प्रांत में, पहला बात मैंने बता दिया अभी सिंध प्रांत में है भैया, सिंधु नदी के किनारे है और पा, पाकिस्तान में तो होगा। खोज कौन किया? राखलदास बनर्जी। हड़प्पा मोहनजोदड़ो दो तीन स्थल का नाम याद रखना, किसने खोज किया? हड़प्पा का दयाराम साहनी एच डी, मोहनजोदड़ो का एम आर, मोहनजोदड़ो का R D Banerjee, R D Banerjee. तो सबसे ज्यादा जनसंख्या यहाँ था, इसको बोला जाता है कि मोहनजोदड़ो में सबसे ज्यादा जनसंख्या था। सबसे ज्यादा जनसंख्या कहाँ था? तो मोहनजोदड़ो में। कौन था? तो मोहनजोदड़ो में। और जो ज्यादा जनसंख्या कौन से प्रजाति के लोग थे? तो भूमध्य सागरीय प्रजाति, भूमध्य सागरीय प्रजाति। सिंधु घाटी सभ्यता में चार प्रजाति के लोग थे, ठीक है, मंगोलियन, ऑस्ट्रेलाइड और भूमध्य सागरीय, इस तरह के। तो ये सर्वाधिक जनसंख्या किसके थे? तो भूमध्य सागरीय का था। और ये पूछा था सबसे ज्यादा जनसंख्या किस किस शहर में था, मतलब किस स्थल में है सिंधु घाटी सभ्यता, तो हमारा क्या होगा? मोहनजोदड़ो। जनसंख्या के अनुसार सबसे बड़ा था मोहनजोदड़ो, ठीक है। अब अगर हम बात करेंगे एरिया वाइज, तो सबसे बड़ा अगर हम एरिया वाइज देखते हैं तो गनेरी वाला एक जगह है पाकिस्तान में, उसका नाम है गनेरी वाला। क्या है? गनेरी वाला सबसे बड़ा था। इसके बाद सिंधु घाटी सभ्यता का बड़ा स्थल कौन था भैया? वो था मोहनजोदड़ो। कौन था? मोहनजोदड़ो। और तीसरा नंबर पे जो आता है पाकिस्तान भारत में, वह है राखी गढ़ी। और चौथा नंबर पे आता है धौलावीरा, जो कि है भारत में, यह है कहाँ? ये देखिए राखी गढ़ी हरियाणा में, धौलावीरा कहाँ है? गुजरात में। ये क्रम याद रखिएगा, ठीक है। गनेरी वाला सबसे बड़ा, पूछे सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन है? गनेरी वाला। सिंधु घाटी सभ्यता का भारत में सबसे बड़ा नगर कौन है? तो राखी गढ़ी। कौन है? राखी गढ़ी, ठीक है। इसे सिंधु का बाग बोला गया, मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला बोला गया, इसे हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को पिगट, स्टुअर्ट पिगट एक इतिहासकार थे, इन्होंने जुड़वा राजधानी बोला। क्या बोला? जुड़वा राजधानी है हड़प्पा मोहनजोदड़ो। क्यों है? क्योंकि दोनों का जो लक्षण है, कैरेक्टरिस्टिक अगर बात करेंगे तो दोनों का शेप भी था, तो मिलता जुलता था सबको। देखिए यहाँ पर भी दुर्ग रक्षा प्राचीर से घिरा है, यहाँ पर भी दुर्ग रक्षा प्राचीर से घिरा हुआ था। ओके, सिंधु का बाग बोला गया, मृतकों का टीला बोला गया। अब देखिए क्या महत्वपूर्ण चीज है, यहाँ से मिला पुरोहितवास। यहाँ से क्या मिला भैया? पुरोहितवास। देखिए ये जो हम बात करेंगे ना, दुर्ग था, जो दुर्ग था पश्चिम में, यहाँ पर एक संरचना मिला जिसको बोला गया कि यहाँ पर पुरोहित लोग, कौन सा लोग? पुरोहितवास। यहाँ पर एक स्नानागार मिला, क्या मिला है? स्नानागार मिला सबसे, ठीक है। फिर अन्नागार मिला, बृहत स्नानागार इसको बोलते हैं, बृहत बहुत बड़ा बाथरूम मिला है। उसके बगल बगल में बहुत सारे रूम बने होते, बोला जाता कि यहाँ पर मतलब रिलीजियस बात होता था, कहने का मतलब कि धार्मिक स्नान यहाँ पे किया जाता था, ठीक है। बृहत स्नानागार था। अब अन्नागार मिला है जो कि पूरे सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा संरचना, सबसे बड़ा बिल्डिंग एक अन्नागार मिला है कि जहाँ पे बोला था कि यहाँ पे अन्न रखा जाता था, फिर यहाँ से अन्न आते थे, कुटाई होता था। तो इस तरह श्रमिक भवन भी मिले यहाँ से, क्योंकि यहाँ पे अन्नागार था तो यहाँ श्रमिक भवन मिले, क्योंकि जो उस अन्नागार में जितने लोग एम्प्लॉयज थे, जितने लोग रहते थे, तो कहीं ना कहीं रहते थे श्रमिक भवन में, ठीक है। तो अन्नागार सबसे बड़ा संरचना है, ये ध्यान रखिएगा, सबसे बड़ा संरचना अन्नागार कहाँ से मिला? मोहनजोदड़ो। स्नानागार मोहनजोदड़ो, पुरोहितवास मोहनजोदड़ो, असेंबली हॉल मतलब सभा भवन वही मोहनजोदड़ो से, इसलिए मोहनजोदड़ो पे मूवी बना, बहुत महत्वपूर्ण जगह था मोहनजोदड़ो, ठीक है। अब देखिए सवाल आता है, क्या मोहन, क्या सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को सूती का ज्ञान था, सूती वस्त्र का ज्ञान था? तो हाँ था, क्योंकि सूती कपड़ा में चाकू लपेटा हुआ मिला, वो भी मोहन मिला कहाँ से? मोहनजोदड़ो से मिला है। कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो से मिला है। अब देखिए कांस्य की नर्तकी की मूर्ति मिला, देखिए यहाँ तांबे का एक गाड़ी और यहाँ पर कांस्य के नर्तकी की मूर्ति मिलती है, जो कि प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति की मतलब की ऐसा से बनाया, मतलब कहने का मतलब कि प्रजातियां चार तरह की थी, तो उसमें जो मूर्ति है ना इस तरह से बनाया हुआ उसका कि उसको इतिहासकार ने बताया कि ये प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति के जैसा है, ठीक है। तो कांस्य की नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिला? यहाँ से। अब देखिए भाई सिंधु घाटी सभ्यता था ना, सॉरी मोहनजोदड़ो था ना, इसमें बीच से एक रोड पास हुआ एकदम बहुत चौड़ा रोड, दस बाई दस का, दस मीटर गुने दस मीटर का, उसको राजपथ बोला गया। क्या बोला गया? राजपथ। हर जगह रोड था, मेन रोड हर जगह था, लेकिन इतना चौड़ा नहीं था। लेकिन यहाँ का जो रोड था वो दस गुने दस का था, इसलिए इस रोड को क्या बोला गया? राजपथ। क्या बोला गया भैया? राजपथ, ठीक है। तो महाविद्यालय बोल दे, सभा भवन बोल दे, पुरोहित आवास बोल दे, स्नानागार बोल दे, ठीक है, अन्नागार बोल दे, सारे चीजें कहाँ से मिले हैं? ये सारे चीजें मिले हैं मोहनजोदड़ो से। अब एक चीज एक और बहुत अच्छा पूछता है कि दाढ़े वा, दाढ़ी वाले पुजारी, एक एक फिगर मिला है उसमें दाढ़ी है, ऐसे पुजारी एक मतलब साल ओढ़ा हुआ है, तीन पतिया साल ओढ़ा, तीन उसमें तीन का पत्ती का फिगर बना हुआ है, कढ़ाई उसमें उससे उससे क्या पता चलता है कि उस समय के लोगों को कढ़ाई का भी ज्ञान था। तो उससे साल ओढ़े, उस पर डिजाइनिंग किया, फूल पत्ती बनाया हुआ, ओढ़ के पूरा मग्न अवस्था में है, ध्यान मग्न में है। तो दाढ़ी वाले साधु या दाढ़ी वाले पुजारी का साक्ष्य कहाँ से मिलता है? वो भी मोहनजोदड़ो से। कहाँ से मिलता है? मोहनजोदड़ो से, ठीक है।
ये ध्यान रखिएगा, ओके। और एक श्रृंग वाला, श्रृंग वाला, एक श्रृंग वाला पशुओं का, तो ये सब का मुहर मिला है मोहनजोदड़ो से। देखिए सबसे ज्यादा मुहर कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो से, बारह सौ मुहर। और उसमें बहुत सारे कुछ कुछ मुहर उस पर एक श्रृंग, एक सींग वाले जानवर की आकृति है, तो एक श्रृंगी वाले मुद्राएं कहाँ से प्राप्त हुई है? तो मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो से इससे ज्यादा नहीं सवाल आएंगे, ये चीज ध्यान में आप लोग रखिएगा, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं, एक बार वीडियो को ध्यान से देखिएगा। लोथल जो कि तीसरा महत्वपूर्ण स्थल है और यह अहमदाबाद में, पहला बात गुजरात में और खंभात की खाड़ी में और भोगवा नदी के किनारे है। कौन सी नदी के किनारे? भोगवा नदी के किनारे है। ये चीज आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। कौन खोज किया इसको हमको ध्यान में नहीं रखना, लेकिन मैंने फिर भी लिख दिया एस आर राव या रंगानाथ, जिसको बोलते हैं रंगानाथ राव, ठीक है, लोथल की खोज हुआ, ठीक है। अब ये लोथल है ना, ये जो लोथल है इसको लघु हड़प्पा, लघु मोहनजोदड़ो बोला गया क्योंकि यहाँ पे वही चीजें मिल रही है। अब देखो लोथल का एक खासियत है कि जो यहाँ पर पूरब में जो हमारा नगर था और पश्चिम में जो दुर्ग था, ये सब एक ही बाउंड्री से घिरा हुआ। अब देखिए यहाँ पर देख लीजिए, वहां पे केवल ये घिरा था, लेकिन यहाँ पे चारों तरफ रक्षा प्राचीर। अब क्यों बनाया गया रक्षा प्राचीर? हो सकता है कुछ सुरक्षा के लिए बनाया गया था। तो पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा जगह है, कौन सा स्थल है सिंधु घाटी सभ्यता का जो एक ही रक्षा प्राचीर से नगर और दुर्ग दोनों घिरा हुआ था? तो दो जगह थे, लोथल और सुरकोटदा, जो कि दोनों गुजरात में थे। लोथल और सुरकोटदा, ये ध्यान रखिएगा, लोथल और सुरकोटदा जो दोनों एक ही रक्षा प्राचीर से घिरा होता है, ये चीज एकदम ध्यान में रखिएगा, ठीक है। यहाँ सब क्या भाई क्या क्या मिला चीजों को हमको ये पढ़ना क्या क्या मिला। रंगाई कुंड, आटा चक्की का साक्ष्य, ये सब अग्नि कुंड, ये सब कहाँ से मिले हैं? तो ये सब रंगाई कुंड, अग्नि कुंड, आटा चक्की का साक्ष्य, मनके का कारखाना, छोटे छोटे मनके का कारखाना मिला है, धान चावल बाजरा का साक्ष्य मिला है, बंदरगाह। पहला बात ही सबसे बड़ा कि लोथल क्या था भाई? बंदरगाह था। लोथल क्या था? बंदरगाह था। ऐसे भी नदी के किनारे था, मतलब समुद्र के किनारे था, तो ये क्या था? बंदरगाह था। क्या था? बंदरगाह था। सवाल आता है डॉकयार्ड, किसको बोलते हैं डॉकयार्ड? इंग्लिश में क्या बोलते हैं? डॉकयार्ड। ओके, तो लोथल एक बंदरगाह ये शहर था। और यहाँ पर देखिए हम जितना भी देखें ना सिंधु घाटी सभ्यता का शहर ना, जितने भी, तो उसमें जो जितने भी घर हैं उसका जो दरवाजा है मेन रोड पे ना खुल के छोटे छोटे गली में खुलता था, ठीक है। मेन रोड पे कोई भी दरवाजा आपको दिखाई नहीं देगा, लेकिन लोथल एक अपवाद है जहाँ की दरवाजा मेन रोड पे खुलता है। इसलिए खुलता होगा कि हो सकता है यहाँ से सामान वामान निकलता होगा माल और ये सब चीजें लोड होके जाता, क्योंकि ये बंदरगाही नगर था, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं व्यापार होता था, तो इसलिए दरवाजा बनाया गया मेन रोड पर, ठीक है। इस चीज ध्यान में रखिएगा, ठीक है। हाथी दांत का पैमाना मिला कहाँ से? लोथल में। कहाँ से मिला? लोथल से। युगल समाधि कहाँ से मिला? लोथल से। युगल समाधि दो, मेल एंड फीमेल को साथ में दफनाया गया, तो इस तरह से युगल समाधि कहाँ से प्राप्त होता है? लोथल से। ध्यान रखिएगा बंदरगाह था, ये बहुत महत्वपूर्ण है। धान चावल बाजरा वाला ये महत्वपूर्ण है, ओके। देखिए ऐसा प्राचीर ये महत्वपूर्ण है, हाथी दांत का पैमाना महत्वपूर्ण है, और ये तो बंदरगाह तो महत्वपूर्ण है ही, ठीक है। ये सब चीजें पूरे लोथल से क्लियर। आगे चलते हैं, चन्हुदड़ो, चन्हुदड़ो सिंध प्रांत में, चन्हुदड़ो, मोहनजोदड़ो, कोट दीजी, ये सब कहाँ है भाई? तो सिंध कहाँ है? तो पाकिस्तान में सिंध प्रांत, ठीक है, सिंधु नदी के किनारे। यहाँ से सबसे महत्वपूर्ण जो पढ़ना हम लिपस्टिक का साक्ष्य, कंघा, इत्र, सौंदर्य पसंद, मतलब कहने का मतलब कि जितने भी मेकअप ये सब वाले सामान, लिपस्टिक, कंघा, इत्र, ये सब मिले हैं चन्हुदड़ो से। कहाँ से मिले हैं भैया? चन्हुदड़ो से। कहाँ से मिले हैं? चन्हुदड़ो से। अब उसमें एक चीज मिला है, एक ईटा मिला, उस पर बिल्ली के पैर को निशान है और कुत्ता के पैर का निशान है। ऐसा हो सकता है कि बिल्ली का पीछा कर रहा होगा कुत्ता और इस ये हो सकता है कि इसके ऊपर कोई ईंट गिर गया होगा, तो उसके बाद जो दब गया है एक तरह से, तो इसमें पैर का निशान मिला है। तो बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते का निशान ये कहाँ मिला है? तो चन्हुदड़ो से। अब मनके के कारखाना के लिए फेमस कौन था? चन्हुदड़ो। मैंने बोला कि चन्हुदड़ो पूरा फैशन इंडस्ट्री समझ लीजिए। तो यहाँ मनके पूरा एक तरह से एकदम एक से एक मनके बनाया जा रहा है, ठीक है, मनके मतलब चूड़ी तरह एक टाइप से, ठीक है। तो मनके कारखाना कहाँ से मिला है? ये चन्हुदड़ो से। कहाँ से मिला है? चन्हुदड़ो से। ओके, सबसे बड़ा बड़ा कारखाना था मनके का। तो मनके के लिए फेमस कौन है? चन्हुदड़ो। कंघी के लिए फेमस कौन है? चन्हुदड़ो। लिपस्टिक के लिए तो चन्हुदड़ो। अब बकर ईंटें, इस तरह की ईंटें मिले, इस तरह के ईंटें, देखिए इस तरह की ईंटें आप देखें आज तक नहीं, इस तरह के ईंटें कहाँ से मिले हैं? तो चन्हुदड़ो से। कहाँ से मिले हैं? चन्हुदड़ो। अब चन्हुदड़ो का खासियत है ना कि इसमें ना नगर ना दुर्ग, ये नगर भैया, ये दुर्ग हमारा पश्चिम, ये दोनों विदाउट रक्षा प्राचीर, विदाउट फोर्टिफाइड है, मतलब बिना रक्षा प्राचीर का एक ही शहर है, वो है चन्हुदड़ो, वो है चन्हुदड़ो। क्लियर? आगे चलते हैं। कालीबंगा, कालीबंगा के मैंने बारे में बता दिया पहले कि यहाँ से तो पहले जूता हुआ खेत मिला, कंफर्म, ये चीजें ध्यान रखिए। लेकिन कालीबंगा पहला बात राजस्थान में है, घग्गर नदी के किनारे है, क्योंकि यहाँ सरस्वती, सरस्वती और घग्गर नदी गुजरती है, और इसकी खोज अमलानंद घोष ने की, महत्वपूर्ण नहीं है। हाँ, इसका महत्वपूर्ण क्या है कि इसमें जो नगर है और इसमें जो दुर्ग है, ये दोनों अलग अलग रक्षा प्राचीर, एक ही रक्षा प्राचीर में कौन दो, देखिए सवाल आता है, एक ही रक्षा प्राचीर से कौन घिरा हुआ है? तो लोथल और सुरकोटदा। अलग अलग से कौन घिरा हुआ है? कालीबंगा। बिना रक्षा प्राचीर के कौन है भैया? तो हमारा चन्हुदड़ो। केवल दुर्ग कौन है? केवल दुर्ग घिरा हुआ है तो लोथल, सॉरी मोहनजोदड़ो और हड़प्पा। क्लियर हो गया, ठीक है। तो यहाँ से जूता हुआ खेत मिला जिसमें सरसों और चना का साक्ष्य प्राप्त हुआ कि सरसों और चना रोपा गया होगा। जूते हुए खेत, ये सवाल इस बार Bihar SI में, सॉरी बिहार बीपीएससी में आया, ठीक है, जूते हुए खेत का साक्ष्य। ओके, अलंकृत ईंटें, कुछ ईंटें मिली जिसमें कुछ डिजाइनिंग फूल पत्ती किया हुआ है, तो अलंकृत ईंटें कालीबंगा से। ऊँट का कंकाल क्योंकि राजस्थान में है तो ऊँट वहीं मिलेगा, तो ऊँट का कंकाल कहाँ से मिला? हमारा कालीबंगा से। कच्ची ईंटें कहाँ से मिला? कालीबंगा से। लक, लकड़ी की नाली, नाली मिला, तो हर जगह नाली मिला ईंट का बना, लेकिन यहाँ जो नाली मिला ना वो लकड़ी का बना। किसका बना था? लकड़ी का। तो इसे महत्वपूर्ण जूता हुआ खेत, ऊँट का कंकाल और अलंकृत ईंट, ये महत्वपूर्ण है। और ये अलग रक्षा प्राचीर, ये चीजों को जो मैंने डायग्राम बनाया उन चीजों को ध्यान में आपको रखना, यहाँ तक कि कालीबंगा से सवाल आगे नहीं आएंगे। ओके, धौलावीरा और बनवाली, पहला बात धौलावीरा की बात करेंगे तो गुजरात में, कहाँ भैया? गुजरात में। ये भी गुजरात में है। रंगपुर कहाँ? गुजरात में। सब चीजों को ध्यान रखिएगा। कच्छ की खाड़ी में है, ओके। और गुजरात के कहाँ है? भलौच में, ठीक है। अब धौलावीरा ऐसा स्थल है ना कि जहां पे तीन तरह की चीजें मिले। हम तो देखे कि भाई नगर था, एक दुर्ग था, लेकिन यहाँ पे तीन मिला। बीच में क्या, उसको क्या नाम धर दिया? मध्यमा, कि बीच वाला पार्ट को बोल दिया मध्यमा। क्या बोल दिया? मध्यमा। तो तीन, तीन मतलब कहने का मतलब तीन संरचना वाला जो एरिया था वो कौन था? धौलावीरा। कौन था? धौलावीरा। एक चीज को ध्यान में रखिएगा, तीन तरह से बांटा गया, ठीक है। वो कौन था? धौलावीरा, जो कि गुजरात में तीन तरह, मध्यमा था। अब धौलावीरा, धौलावीरा में दुर्ग और मध्यमा के बीच में एक संरचना प्राप्त, उसको बोला गया भैया स्टेडियम। क्या बोला गया? स्टेडियम। तो पूछता है स्टेडियम का साक्ष्य धौलावीरा कहाँ कहाँ मिला? तो दुर्ग और मध्यमा के बीच में स्टेडियम, ठीक है। ये धौलावीरा एक तरह से टोटली आयताकार रूप में था। धौलावीरा का जो पूरा संरचना था ये पूरा आयताकार रूप में था, ठीक है। मैंने यहाँ पे ये बनाया, इसका मतलब ये नहीं समझ मत समझ लीजिएगा कि सब कुछ आयताकार था, ठीक है। तो धौलावीरा ज्यादा महत्वपूर्ण चीज नहीं मिला है। यहाँ से सोलह बड़े तालाब मिले हैं और दो बड़े नहर मिले हैं, जो कि पूरे धौलावीरा के तीस परसेंट पार्ट में था, ठीक है। यहाँ से एक नेम प्लेट मिला है जिसपे दस अक्षर, जो आपको पता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का लिपि पढ़ा नहीं गया अभी तक, इसको लिपि को नहीं पढ़ सकते हैं। तो वो जो इस पे जो नेम प्लेट मिला है उस पे अलग अलग डिजाइन करके इस तरह से तो बोला गया है कि एक तरह से नेम प्लेट था जो घर के बाहर हो सकता है लगाते हुए या कुछ भी। तो दस अक्षर का नेम प्लेट वाला चीज कहाँ से मिला है? धौलावीरा से। और यहाँ पे देखिए जल प्रबंधन, यहाँ जो वाटर मैनेजमेंट सिस्टम था ये बहुत ही उच्च कोटि का था, बहुत ही अच्छा तरीका से यहाँ पे किया गया था, धौलावीरा में देखने को मिलता है। कालीबंगा की बात करेंगे तो वहां देखते हैं लकड़ी का नानी मिलता है, लेकिन धौलावीरा बहुत ही उच्च कोटि का था, ये चीज ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब बनवाली की बात करेंगे, बनवाली जो कि हरियाणा में है, ये भी घग्गर नदी किनारे है। इसकी खोज आर एस बिष्ट ने किया। इसकी ज़्यादा महत्वपूर्ण है नहीं क्योंकि यहाँ से बस केवल जौ का साक्ष्य मिला है और मिट्टी की हल्की मतलब मिट्टी के छोटे छोटे मिट्टी का खिलौना यहाँ से मिला है और जल निकास का यहाँ पे यहाँ पे कोई भी वाटर ड्रेनेज सिस्टम का अभाव है। यहाँ पे इस तरह से मतलब देखने को मिलता ही नहीं है। मतलब हरियाणा में एक तरह से जब बात करेंगे बनवाली में तो यहाँ पर जल निकास का कोई साक्ष्य प्राप्त नहीं हो, इसलिए बोल सकते जल निकास का अभाव। क्या बोल सकते हैं? अभाव। तो अच्छे अच्छे किस्म का जौ बनवाली से, मिट्टी की हल्की आकृति बनवाली से, धौलावीरा से नेम प्लेट और जल प्रबंधन उच्च कोटि स्टेडियम क्लियर। ओके, हमारा एक अब हमारा सारा सातों हमने क्लियर कर लिया। अब कुछ महत्वपूर्ण स्थल उनको चीजों को देखना है तो एक पंजाब में रोपड़ आता है जो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद खोजा गया था, इसको ध्यान रखें। रोपड़ का आधुनिक नाम क्या है? रूपनगर, पंजाब में है। स्वतंत्रता के बाद खोजा गया पहला स्थल कौन है? रोपड़। क्लियर। राखीगढ़ी कहाँ है भैया? हरियाणा में सबसे बड़ा, मैंने अभी जस्ट बताया। सुरकोटदा कहाँ है? तो ये भी हमारा गुजरात में है। लोथल और सुरकोटदा ऐसे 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 हैं जो कि एक ही रक्षा प्राचीर से दुर्ग और नगर दोनों घिरे हुए थे, ठीक है। तो घोड़े का अस्थि पंजर यहाँ से मिला, एक चीज ध्यान रखें, घोड़े का अस्थि पंजर, और इसका बोला था कि भूकंप से इसका पतन भूकंप से हुआ था, ठीक है। रंगपुर से क्या मिला है? धान की भूसी, जो रंगपुर मादर नदी, बहादुर नदी के किनारे है, जो कि कहाँ पे है? गुजरात में। ओके, अली मुराद जो कि हमारा <clears throat> Sindh प्रांत में है, राजा हमारे पाकिस्तान के। और यहाँ पर ये जो एकमात्र, यहाँ पे एकमात्र ग्रामीण स्थल कौन था? अली मुराद। कौन था? अली मुराद। बाकी सारे शहर हैं लेकिन ये ग्रामीण स्थल थे। तो ये देखिए क्रम है, मैंने बता दिया ग्रेनरी वाला सबसे पहला नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर, ये मतलब साइज के अकॉर्डिंग ये बांटा गया, साइज के अकॉर्डिंग। और ये जनसंख्या की बात करेंगे तो सबसे बड़ा कौन था हमारा? मोहनजोदड़ो। कौन था? मोहनजोदड़ो। क्लियर यहाँ तक के आगे चलते हैं, ठीक है। अब आगे कुछ कुछ विविध विश्लेषण देख लेते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता में जो माप इस्तेमाल होता था, जो माप कहने का मतलब जो नाप, मापने तौलने में, वो 16 के गुणज में, 16 का 32, अड़तालीस, इस तरह के जितने भी वहाँ पे बाट बटखारे या माप इस्तेमाल हुए 16 के मल्टीपल में इस्तेमाल। जैसे कि आज हम देखते हैं एक के जी, हमारा क्या है, हमारा तो कुछ का गुणज है ही नहीं, एक के जी, दो के जी, सब मतलब एक का गुणज है, लेकिन उसमें क्या 16 का देखते थे, फिर चाहे तो 32 का देखिए, इस तरह के माप इस्तेमाल हुए, ठीक है। लिपि कैसा था, तो लिपि को आज तक पढ़ नहीं सकते हैं, तो सांकेतिक लिपि था, पिक्टोग्राफ था, जो इस तरह से फिगर बनाया था, इस तरह की लिपि है, इसे ऐसे बनाया, मतलब समझ में नहीं आया, आज तक कोई पढ़ ही नहीं पाया इस तरह के लिपि को। तो सिंधु घाटी की सभ्यता के जो लिपि को लिखने का जो स्टाइल था, यहाँ से स्टार्ट करिए, यहाँ ले जाइए, फिर यहाँ से लाइए यहाँ, फिर यहाँ से, इस तरह से। तो आजकल की लिपि क्या है, यहाँ से लिखेंगे, यहाँ खत्म करेंगे, फिर यहाँ से स्टार्ट करेंगे, चाहे इधर से स्टार्ट करें तो यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ, लेकिन ये था कि यहाँ से स्टार्ट करो, फिर यहाँ से, फिर इस तरह से। तो इस तरह के लिपि को बोलते हैं गोमुद्रिका या बुस्त्रोफेदनम, बुस्त्रोफेदनम, बुस्त्रोफेदनम या गोमुद्रिका, ठीक है। यहाँ के जितने भी सड़कें थी एग्जैक्ट 90 डिग्री पे तो नहीं, लेकिन 90 डिग्री पे सब काटती थी जो मुख्य सड़कें थी। दरवाजा मुख्य सड़कें पर ना हो के गली में खुलती थी। लोफल लो, लोथल जो हमारा अपवाद है, सारे घर थे जो दो तीन मंजिला था, इस तरह से बनाया था, सारे घर में बाथरूम की व्यवस्था, जल निकासी का प्रबंधन, ये सब चीज सारे चीजें इसमें थी, ठीक है। हम बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता में और भी महत्वपूर्ण चीजें इसमें कुछ ऐसा तो हमारा नहीं रहा गया, ठीक है। और अगर बात करेंगे तो बहुत जगह सिंधु घाटी सभ्यता व्यापार भी करता था, जैसे कि हम बात करेंगे तो मेसोपोटामिया से व्यापार चलता था, इसलिए मेलुहा शब्द मेसो मेसोपोटामिया का एक वहाँ पर एक अभिलेख मिला, उसमें मेलुहा लिखा गया है, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता के लिए इस्तेमाल हुआ। तो मेलुहा किसके लिए इस्तेमाल हुआ है? सिंधु घाटी सभ्यता के लिए। एक एक चीज मैं बोलूँगा, सारे चीजों को ध्यान से सुनिए और उस चीजों को फिर नोट डाउन करिएगा, या तो फिर जो पीडीएफ है इसको आप देख के चीजों को भी क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। एक भी सवाल आपको यहाँ से छूटेगा नहीं, ठीक है। इसे ध्यान में एक एक चीज को रखिएगा, ठीक है। अब बात करें सिंधु घाटी सभ्यता का पतन कैसे हुआ। भाई सिंधु घाटी सभ्यता का पतन कैसे हुआ, तो सिंधु घाटी सभ्यता का पतन के पीछे बहुत सारे चीजें कि कैसे पतन हुआ इस तरह से। तो सबसे जो महत्वपूर्ण हम बात करेंगे तो बोला जाता है सिंधु घाटी सभ्यता का पतन जो हुआ है वो हुआ है किससे? बाढ़ से। ये चीज ध्यान रखिएगा।
सिंधु घाटी सभ्यता का पतन जो सबसे माना गया है वो बोला गया है बाढ़ से, जो कि अर्नेस्ट मैके, अर्नेस्ट मैके, अर्नेस्ट मैके और जॉन मार्शल साहब का विचार है कि सिंधु घाटी सभ्यता जो हमारा आज देख रहे हैं पूरा खत्म हो चुका है, ये बाढ़ के कारण हुआ। बहुत सारे चीज़ों ने अलग अलग चीज बोला, किसी ने बोला कि जो आर्य लोग जो वैदिक सभ्यता पढ़ेंगे तो बोला आर्य लोग आए तो सिंधु घाटी सभ्यता लोगों को खत्म कर दिया, इस तरह से चीज़ें। कुछ बोलते हैं जनसंख्या वृद्धि हो गया, कोई बोलते हैं भूकंप से हो गया, तो चीज़ें अलग अलग है। लेकिन हमें ध्यान रखना कि सिंधु घाटी सभ्यता सबसे जो मानक रूप है मान, माना जाता है वो बाढ़ से हुआ, जो कि अर्नेस्ट मैके और जॉन मार्शल साहब का कहना है, ठीक है। तो इससे ज़्यादा एक्स्ट्रा सवाल आता है क्योंकि एंशिएंट हिस्ट्री में पहले एंशिएंट हिस्ट्री से ज़्यादा सवाल नहीं आते हैं। टोटली एंशिएंट हिस्ट्री में हार्डली हार्डली पचास से साठ ऐसे सवाल एमसीक्यू में करवा दूंगा कि उससे बाहर सवाल नहीं आ सकते हैं, ठीक है। इस तरह से चीज़ें आते हैं, जो सवाल आता है मॉडर्न हिस्ट्री से अच्छा खासा, तो मैं उन चीज़ों को ध्यान से पढ़ाऊंगा। तो सिंधु घाटी सभ्यता का इससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। और आपके पास जो भी बुक है रेफरेंस बुक, उस चीज़ों को देखिए, पढ़िए, अच्छा लगेगा। और इस वीडियो से आपको बहुत कुछ अभी सीखने को मिलेगा सिंधु घाटी सभ्यता। तो अगला वीडियो हमारा होगा वैदिक सभ्यता, उस तरह से हम जल्दी जल्दी खत्म करेंगे, तीस से पैंतीस वीडियो में पूरे इतिहास को खत्म करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और साथ में अपने दोस्तों को शेयर करिए, क्योंकि Bihar SI का हम कंप्लीट करवाएंगे, इसमें कभी बीच में नहीं छोड़ेंगे, ये पूरा कंप्लीट होगा। ये चीज़ों को आप लोग ध्यान से रखिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि बीच में हम कभी नहीं छोड़ेंगे, ठीक है, चीज़ों को ध्यान रखिए, ठीक है। चलिए तो सेशन को समाप्त करते हैं, धन्यवाद।